शक्ति सरश्वती सिसु मंदिर के सभागर में रास्टे कवि संगम जायंजगीर चापा एवं सांस्कृतिक विकास मांच सक्ति के संयुत ततवाधन में प्रथम सजल संगरा का विमोचन सभी अति थी एवं नगरपालिका अध्यक्ष शुष्मा जयसवाल के द्वारा किया गय सवरपर्थम सभी अतिति के द्वारा माता शौरश्वती भारत माता के सेल चीतर पर पूजा अर्चनाकर कारेकरम का सुबारं किया गया इस अवसर पर दुर्दराद से आये हुए कवी एवं कवित्रियों के द्वारा अपनी अपनी रचना सुना कर उपस्थित लोगों का मन मोह लिया सुसमा जैसवाल ने कहा कि भारते संस्कृती की धरा कवी अपने सुर में कविता के माध्यम से लोगों तक पहुचाता है और कवी में ऐसा गुन रहता है वहर व्यक्तियों के चहरे पर मुस्कानला देता है कारिक्रम में संभाग सहेट जिलास्तर के कवियों ने भाग लिया एस अफसर पर नगर सहेट ग्रामी नंचल के महिलायवं पुरोष काफी संख्या में उपस्थित थे कविताय पढ़ना मेरा सौक बच्पन से रहा है वहसे मेरी कलपना नहीं थी कि मैं लिखने भी लगूँगा लेकिन कुछ है हमारे आदर्नी महानुभाओं के विद्वान कवियों के संपर्क में आने के बाद मेरे फिर से कविता लिखन की ज्यागरीती प्रवित हुई और मैंने अपना प्रथम सजल संख्या अवसर नहीं प्रतिछा करता यह मद्राज से प्रकासित करवाया और आज उसका विमोचन और लोकारपन हुआ मुझे इस अवसर पर अत्यमत प्रसंदता हो रहे है अपने निजनों के बीच में आत्मी जनों के बीच में इस कारकर्म में उपसित हो करके मैं अत्यमत ही पेफिल लोक जो है पढ़hern जो साहिते जो है कागेच के कारगार में काले अक्षदों के सिंखला में कैद है उसको पढ़ करके वे आजात करें और यही इस पुस्त का मुल्य होगा